खादी ग्रामूद्यों के क्यालंडर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मूदी के चर्खा चलाते हुए तस्वीर लगाने को लेकर विवाद बढ़ता जा रहा है महत्मा गांधी के प्रपोत्र तुशार गांधी ने बड़ा बयान दिया है उनका कहना है कि अब खादी भंडार बंद करने का समय आ चुका है उन्होंने मूदी सरकार पर आरूप लगाया है कि वो लोक्रियता के लिए सोच समझ कर ये सब कर रहे है खादी भंडार के कैलेंडर से बापु का गायब होना और नरेंद्र मूदी की तस्वीर लगना क्या कहना है इस पर महात्मा गांधी के परीजनों का मेरे साथ उनके परपोते तुशार गांधी हैं तुशार जी क्या प्रतिक्रिया सुबह से मैंने यही कहा है कि जब से ये सवाचार मैंने सुना तो मुझे एक पुरानी फिल्म बालक का गाना याद आ गया जिसमें वो बच्चा गाता है कि सुनले बापु ये पैगाम मेरी चिठ्थी तेरे नाम और उसमें दो पंतियां हैं जो मुझे लगती है कि आज की संदर्व में बहुत ही रेलेवंट बन जाती है जहां बच्चा कहता है कि तेरी ठकली ठकली तेरी बकरी ले गया चोर आज situation वो आ गई है कि वो गाने की पंक्तिया सार्थक बन रही है और मैं सुबह से ये गाना गुन गुना रहा हूँ कि वो जो कभी होंगे वो कितने उनकी दिव्य शक्ति होगी कि उन्होंने भविश्य में होने वाली चीज के बारे में टिपनी तभी से कर दी थी जिस तरह से ये पूरी घटना हुई है अब क्या मानते हैं क्या जानबुच के किया गया है ये सरकार कोई भी चीज भूल से होने नहीं देती खुद भूल करती है लेकिन किसी और को भूल नहीं करने देती मुझे लगता है कि ये एक सूनिश्चित विहो रचना है एक परसनेलिटी कल्ट को पैदा करके बढ़ाने के लिए क्या आप कोई सरकार से मांग करेंगे हाँ मैं ये कहूंगा कि ये केवी आईसी बंद करते क्यूंकि वो खादी का अगर कोई सबसे बड़ा दुश्मन है तो केवी आईसी है वो वैसे भी बापू की खादी बनाते नहीं अब तो उन्होंने एकरार कर लिया कि वो प्राइम मिन सरकार के तमाम फैसले बापू के विचारों के खिलाफ हैं बापू के खिलाफ बापू के विचारों को तो उन्होंने कभी मानियता ही नहीं दी है तो कहां से हम ये दोश उनके ऊपर नहीं डाल सकते क्यूंकि उन्होंने बहुत ही खुले मन से ये कहा है कि वो गोरसे वादी बापु के परिजन जिनका कहना है कि अब खादी को बंद करने का सही समय आ चुका है